हेलो भाइयों, मेरा नाम है कार्तिक और आप सभी का एक और नई वीडियो पे स्वागत है। आज हमारे पास है भाई बजाज की तरफ से जो पल्सर 125 आती है, ये वो है 125 सीसी की ये बाइक है। और ये जो पर्टिकुलर वेरिएंट है ये नियॉन कलर वाला है, जैसा कि आप इसमें देख सकते हो। यहाँ पे ग्रे कलर है और ब्लू कलर से यहाँ पे ब्रांडिंग की गई है हर जगह, और थोड़े थोड़े एसेंट्स है ब्लू कलर से। तो इस कलर का नाम है भाई नियॉन। और ये है भाई 2020 मॉडल। ये जो Bajaj Pulsar है ये टू ट्वेंटी ट्वेंटी की परचेज्ड है। तो आज भाई मैं इसी के बारे में बात करूंगा कि कैसी चलती है ये। अभी मैंने इसको चला के देखा काफ़ी अच्छा सा, तो मुझे कैसी लगी चलाने में और क्या-क्या अभी इसमें प्रॉब्लम्स है और कैसा पिकअप विकअप है, वो सब की मैं बात करूंगा इस वीडियो में। तो चलिए भाई इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो भाई अगर इसकी किलोमीटर्स की बात करें तो ये चल चुकी है भाई तेरह हज़ार एक सौ चौदह किलोमीटर। तो तेरह हज़ार एक सौ चौदह किलोमीटर बाद जब मैंने इसको चलाया तो ये मुझे कैसी लगी वो मैं आपको बताता हूँ। भाई एक तो इसका पीछे वाला ब्रेक बिल्कुल ख़त्म है, कितना ही दबा लो लगता ही नहीं, रुकती नहीं बाइक। पता नहीं क्यों ऐसा क्यों हो रहा है कि मैं जो भी बाइक चलाता हूँ उसका पीछे वाला ब्रेक ख़राब होता है, पर इसका भी बिल्कुल ख़राब है, बिल्कुल इसका तो बिल्कुल ही नहीं रुकती है बाइक। तो आगे वाला दबाना पड़ता है और आगे वाले में इसमें ए बी एस नहीं है, सिर्फ डिस्क ब्रेक है, ए बी एस नहीं है। तो उसकी वजह से भाई स्किड काफ़ी होता है। जैसे आज ही भाई बारिश हुई है, यहाँ पे देख सकते हो, तो उसके अंदर मिट्टी के अंदर काफ़ी स्किड। अभी तो मैं गिरता गिरता बचा था जब मैं चला रहा था इसको, बट एनीवेज ब्रेक्स काफ़ी ख़राब है, पीछे वाला सही करवाना पड़ेगा और आगे वाला तो बढ़िया है इसका। और पिकअप के मामले में बताऊँ ना बाइक, यार इतना कुछ खास लगा नहीं इसका पिकअप, पता नहीं क्यों। 125 सीसी की सेगमेंट की बाइक्स भगती है काफ़ी अच्छी, जहाँ तक मुझे पता है। जैसा कि एस पी वन ट्वेंटी फाइव भी काफ़ी तेज़ पिकअप वाली है, भगती है मस्त, पर पता नहीं ये भगी नहीं यार, पता नहीं क्यों मेरा एक्सपीरियंस ऐसा रहा इसके साथ कि लगा नहीं कि ये भगती है। बाकी इसके अंदर भाई आपको आरपीएम मीटर मिल जाता है जो 12000 तक मार्किंग है और ये 9000 के आसपास तक चले जाती है। डिजिटल स्पीडोमीटर मिलता है, डिजिटल फ्यूल मीटर मिलता है और बाकी सब डिजिटल है सिवाय एक आरपीएम मीटर के। भाई लाइट्स की बात करें तो इसमें हेलोजन लाइट्स आती है, सारी एलईडी इसमें एक भी नहीं मिलेगी। आगे पूरी हेलोजन है, पीछे भी पूरी हेलोजन लाइट्स का ही सेटअप है। ये पल्सर भाई वो ही पल्सर है जो स्टार्टिंग से आती है, हल्का फुल्का कुछ भी चेंज नहीं है। यहाँ पे वही किल स्विच है, सब कुछ सेम है जो पहले आता था। पल्सर में भाई कुछ भी अपडेट्स नहीं करे गए हैं, ना डिज़ाइन रिलेटेड ना फीचर्स रिलेटेड, वैसी ही पल्सर चलती आ रही है। अगर आप आज भी लेने जाओगे तो आपको ऐसी ही पल्सर मिलेगी, डिज़ाइन में एक परसेंट भी कुछ चेंज नहीं होगा। और इंजन तो वो का वही है, D T S I one twenty five C C का इंजन जो कि बजाज की तरफ से आता है। अगर भाई मैं टायर्स की बात करूँ तो इसके अंदर फ्रंट टायर मिलता है भाई एट्टी हंड्रेड सेवनटीन का ट्यूबलेस टायर मिलता है। और पीछे की बात करूँ तो हंड्रेड नाइन्टी बाई सेवनटीन का इसमें पीछे वाला टायर मिलता है ट्यूबलेस, दोनों टायर ट्यूबलेस आते हैं इसके अंदर। इसके अंदर आपको किक स्टार्ट भी मिल जाती है। ये ट्वेंटी ट्वेंटी वाला वेरिएंट है, तो उस हिसाब से आप देख लेना फीचर्स। यहाँ पे भाई कुछ ऐसा सा डिस्क का कवरिंग मिलती है जो कि काफ़ी ठीक है।
इंडिकेटर्स भाई इसमें वही ओल्ड स्कूल वाले मिलते हैं, पुराने डिज़ाइन वाले। अभी तक भी भाई मतलब जो अब नया डिज़ाइन आ गया है ना, काफ़ी स्लिम वाला, वो इसमें नहीं आया है। अभी तक भी भाई वही ओल्ड स्कूल वाले इंडिकेटर्स इसमें आते हैं। और ऐसी कुछ बाइक लगती है भाई, वो ही पुराना डिज़ाइन। और मिरर्स जो है ना इसके साइड रियर व्यू मिरर्स, वो भी भाई काफ़ी सिंपल से हैं, जो कि नॉर्मल सी बाइक्स में आते हैं ना, वैसे इसके मिरर्स है। कुछ भी एग्रेसिव एग्रेसिव नहीं है। तो भाई ओवरऑल मैं बता दूँ तो बाइक ठीक ठाक है। आज के टाइम पे अगर आप इसको लेने जाओगे तो ये थोड़ी आउटडेटेड ज़रूर है, क्योंकि बजाज वाले भाई अपडेट ही नहीं कर रहे हैं इस बाइक को यार। इसमें अपडेट्स ला ही नहीं रहे, जहाँ आजकल मार्केट में भाई टीवीएस इतने सारा कंपटीशन है भाई केटीएम की तरफ़ से भी 125 सेगमेंट में कंपटीशन आता है। तो उसमें भाई ये कहाँ टिक पाएँगे अगर ये अपडेट ही नहीं करेंगे तो? तो इनको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है अपनी बाइक्स में अपडेट करने की, क्योंकि ऐसे तो भाई मार्केट कैप्चर नहीं कर पाएँगे ये, और इनका जो मार्केट में बना हुआ है वो भी चला जाएगा। तो इनको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है अपडेट लाने की। बाकी बाइक ठीक ठाक है, बढ़िया चलती है, स्पीड स्पीड बढ़िया है, पावर वावर इंजन पे डिपेंड करती है वो तो तो वो सब बढ़िया है। बाकी जो भी मैंने बात बताई आउटडेटेड वाली, वो डिज़ाइन और फीचर्स वाइज है, और बाकी बाइक काफ़ी ठीक है। तो उम्मीद है आप लोग को वीडियो पसंद आई होगी। देखने के लिए थैंक यू सो मच.